Good morning students, आज हम maths का number name करने जा रहे हैं इससे पहले मैंने आपको 1 to 10 number name भी कराए थे और ordinal number भी कराए थे परन्तु आज हम सिरफ 11 से ले करके और 30 तक number name सीखेंगे ordinal number सिरफ आपको 10 तक ही अच्छे से करने हैं तो हम स्टार्ट करते हैं 11 से ले करके और 30 तक number names ये आपने 20 तक तो पहले भी किये हुए हैं आज हम आगे भी सिखेंगे और पिछले की भी revision करेंगे तो 11 की spelling क्या होती है आप भी मेरे साथ साथ बोलोगे e-l-e-v-e-n 11 12 की बोलिए बेटा t-w-e-l-v-e 12 t-w-e-l-v-e 12 13 की t-h-i-r-t-e-n t-h-i-r-t-e-n 13 14 की क्या होगी बेटा f-o-u-r-t-e-n देखें बिलकुल इजी है 4 की spelling और पिछे t-e-n 15 की f-i-f 5 की spelling वैसे तो होती है f-i-v-e पर हम यहां लिखेंगे f-i-f-t-e-n 15 16 की क्या होगी बेटा s-i-x 6 की spelling राइट करेंगे उसके बाद t-e-e-n 10 16 ओके next हमारी है 17 तो 7 की spelling s-e-v-e-n t-e-e-n 17 ओके next 18 तो 8 की spelling राइट करेंगे पहले e-i-g-h t-e-n 18 e-i-g-h t-e-n 18 19 की क्या होगी बेटा n-i-n-e t-e-n 19 और 20 की बेटा t-e-n-t-y 20 ओके t-e-n-t-y अगर आपको 20 की spelling learn है उसके बाद 20 वाली line जो है यह complete करना बिल्कुल easy है देखिए 20 लिखेंगे starting में t-e-n t-y 20 और उसके बाद जो हम starting में 1 से 10 तक करते आए हैं 9 तक same वैसे ही पीछे लिखा जाएगा 21 यह हो गया है 21 next 20 आगे ऐसे ही t-w-e-n t-y 20 and t-w-o 22 है नहीजी बैटा next 23 तो 20 की spelling t-w-e-n t-y 20 and 3 t-h-r-e next 24 तो 20 राइट करोगे t-w-e-n t-y 20 and 3 के बाद 4 f-o-u-r 24 25 की t-w-e-n t-y 20 and f-y ve 25 अब यह 26 से लेकर 29 तक आप खुद करोगे 30 की spelling क्या होगी बैटा t-h-i-r-t-y t-h-i-r-t-y तो इसके बाद 30 वाली लाइन आपके लिए easy होगी बैटा 30 की spelling आगे राइट करोगे और पीछे 1, 2, 3, 4, 5 इसी तरह से आप 40 तक भी कर सकते हो ओके बैटा फिर 40 की spelling होगी f-o-r-t-y तो उसके बाद 40 से लेकर के 50 तक की आप आसानी से कर सकते हो 50 की spelling f-i-f-t-y तो आप ये खुद complete करोगे 40 तक तो at least ओके बैटा thanks and have a nice day